Hello students, I am Sujata Tirkey, department of psychology. आज के क्लास में हम लोग chapter eight thinking and language, चिंतन एवं भाषा के अंतर्गत यूज़ ऑफ लैंग्वेज, भाषा का उपयोग पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि भाषा का उपयोग हमारे जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में होता है। हमारे जीवन में भाषा के कई व्यक्तिगत तथा सामाजिक उपयोग हैं। इनमें निम्नलिखित प्रमुख हैं। पहला, भाषा अभिव्यक्ति का प्रमुख माध्यम है, अतः इसके द्वारा हर व्यक्ति अपने अनुभव तथा विचारों को दूसरों को संप्रेषित करता है। दूसरा, भाषा के उपयोग से व्यक्ति अपनी इच्छा की अभिव्यक्ति करता है तथा आवश्यकता की पूर्ति में यह सहायक भी होता है। तीसरा, भाषा के उपयोग से व्यक्ति दूसरों के व्यवहार को नियंत्रित कर पाता है। चौथा, भाषा का उपयोग करके बच्चे अपने सामाजिक वातावरण में दूसरों के साथ अंतःक्रिया करते हैं। पांचवा, भाषा का उपयोग बच्चे अपनी अनोखे विचार, सोच समझ, मनोवृत्ति आदि की अभिव्यक्ति करने के लिए करते हैं। इसके माध्यम से बच्चे अपना व्यक्तिगत पहचान स्थापित करने में सफल हो पाते हैं। छठवां, भाषा की स्वतः शोध उपयोगिता भी होती है। जब बच्चे अपने आप को वातावरण से अलग करना सीख लेते हैं तो वह भाषा का उपयोग अपने वातावरण को अन्वेषित करने के लिए करता है। सातवां, व्यक्ति भाषा का उपयोग करके वास्तविकता से दूर हटकर एक अपना विशेष वातावरण में होने की भी कल्पना करता है। आठवां, भाषा का सूचनात्मक उपयोगिता काफ़ी स्पष्ट होती है। बच्चे भाषा का उपयोग करके नई नई सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं।
भाषा के माध्यम से व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं और मांगों को अभिव्यक्त कर उनकी पूर्ति करता है। ऐसा करते समय भाषा की शालीनता तथा विनम्रता उसकी आवश्यकता पूर्ति में सहायक होती है। नौवां, भाषा के माध्यम से हमें आचरण तथा विभिन्न प्रकार के ज्ञान और जानकारी प्राप्त होती है। समाचार पत्रों तथा अन्य जनसंचार माध्यमों जैसे पुस्तकें, टीवी तथा कंप्यूटर के माध्यम से भाषा में न केवल घटनाओं की बल्कि विभिन्न विषयों की जानकारी होती है, जिससे हमारा ज्ञानवर्धन होता है। इससे एक ओर हमारी जिज्ञासाएँ शांत होती हैं तो दूसरी ओर हमें ऐसा ज्ञान प्राप्त होता है जो जीवन यापन के लिए ज़रूरी है। विभिन्न व्यवसायों तथा नौकरियों के लिए विशिष्ट योग्यताओं के विकास के प्रशिक्षण भाषा द्वारा ही प्राप्त होते हैं। दसवां, व्यक्ति द्वारा उपयुक्त भाषा से उसकी शिक्षा, संस्कृति तथा संस्कार का परिचय मिलता है। भाषा की शुद्धता तथा शालीनता इसका आधार होती है। अतः स्पष्ट है कि भाषा के हमारे जीवन में अनेक उपयोग हैं। यह हमारे ज्ञान, मानवीय आचरण तथा सामाजिक संबंधों का प्रमुख माध्यम है। Thank you.